बंदर और मगरमच की कहानी एक बार की बात हैं. एक जामुन के पेड़ पर बबलू बंदर रहता था. उस जामुन के पेड़ पर बहुत ही मीठे-मीठे जामुन लगते थे. एक दिन एक मगरमच खाना तलाशते हुए पेड़ के पास आया. उसने बबलू बंदर से जामुन खाने के लिए मांगे, बबलू बंदर ने मीठे जामुन मगर्मच को खाने के लिए दिये. मगरमच रोज बबलू से मिलने आता और बबलू रोज मगरमच को जामुन खाने को देता और दोनों में गहरी मित्रता हो गई एक दिन मगरमच मीठे जामुन अपनी पत्नी के लिए भी ले गया स्वादिष्ट जामुन खाने के बाद उसकी पत्नी का दिल लल्चाया और उसने सोचा जो बंदर रोज ऐसे मीठे फल खाता है उसका दिल भी खूब मीठा होगा पत्नी ने बीमारी का बहाना बनाया और मगरमच को कहा उसकी बीमारी बंदर के दिल खाने से ही ठीक हो सकती है और वो इसी जिद पर अड़ गई पतनी की जिद से मजबूर हुए मगरमच ने बंदर का दिल लाने की योजना बनाई और बंदर से कहा कि उसकी भाभी ने उसके लिए पक्वान बनाए है और उसे घर पर बुलाया है बबलू बंदर बोला कि वो नदी में तैर नहीं सकता मगरमच ने उपाय सुझाया कि तुम मेरी पीठ पर बैठ जाओ मैं तुम्हे सुरक्षित अपने घर ले जाओंगा बबलू बंदर भी अपने मित्र की बात मान कर उसकी पीठ पर सवार हो गया काफी दूर जाने के बाद मगरमच ने सोचा कि अब बंदर को सही बात बताने में कोई हानी नहीं है और उसने भेद खोल दिया कि उसकी पतनी उसका दिल खाना चाहती है बंदर चिंतित और निराश हो गया लेकिन उसने अपने विवेक का इस्तमाल किया बंदर मगरमच से बोला धत तेरे की तुमने यह बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई मैं तो अपना दिल जामुन के पेड में संभाल कर रखता हूँ तुम जल्दी से मुझे वापस जामुन के पेड पर ले चलो ताकि मैं अपना दिल लाकर अपनी भावी को भेट दे सकू मुर्ख मगरमच बबलू बंदर को जैसे ही पेड के पास लाया बबलू तुरंट छलान लगा कर पेड पर चड़ गया बबलू मगरमच पर हसा और बोला मूर्ख मेरा दिल पेड़ पर नहीं मेरे सीने में है और बिना दिल के कोई जीवित नहीं रह सकता आज से तेरी मेरी दोस्ती खतम इस कहानी से यह सीख मिलती है कि मुसीबत के क्षणों में धैर्य नहीं खोना चाहिए और अपने विवेक से काम लेना चाहिए